तो एक नए हफ्ते के साथ ही हम लेकर आ गए हैं bnn Review का भी एक बिल्कुल ही लेटेस्ट और फ्रेश एपिसोड। और आज के इस bnn News के अंदर कई सारी कमाल की न्यूज है, तो इसीलिए अगर आप भी कुछ भी मिस नहीं करना चाहते तो इस वीडियो को शुरू से लेकर पूरा एंड तक जरूर देखें। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एज ऑफ कोर्स अगर आप में से कोई हमारे चैनल को पहली बार देख रहा हो तो वो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब बटन के बगल के बेल आइकन को भी ऑल पर सेट कर लें, ताकि जैसे ही हमारी कोई भी वीडियो अपलोड हो वैसे ही आप उस वीडियो को सबसे पहले देख सकें। लेकिन हम आज की वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि कल के दिन यानी कि बारह तारीख को इंडिया के अंदर एक बहुत ही एंटिसिपेटेड मूवी रिलीज हो रही है, जिस मूवी का नाम है हनुमान। एंड सही बताऊं तो इस मूवी की बहुत हाइप है, सो इसीलिए हम भी कल इस मूवी की स्टोरी को एक्सप्लेन करेंगे एंड अपने चैनल के ऊपर हनुमान मूवी के एक्सप्लेनेशन वीडियो को अपलोड करेंगे, ताकि आप सभी लोग हनुमान मूवी की स्टोरी को जानकर एंजॉय कर सकें। तो इसी बात पर वीडियो को लाइक कर दीजिए और आप सभी अगर हनुमान मूवी के लिए एक्साइटेड हैं तो कमेंट्स के अंदर हनुमान जरूर लिखिए। तो फिर आइए अब हम बिना किसी देरी के आज की इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं Marvel की न्यूज के बारे में, जहां पर Marvel की तरफ से सबसे पहली खबर है एको सीरीज से। तो एको सीरीज के एक ऑफिशियल पोस्टर को रिलीज कर दिया गया है, जिस पोस्टर के अंदर आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पर साइन लैंग्वेज में एको लिखा हुआ है। इसके साथ ही एको सीरीज को लेकर इस बात को भी फाइनल कर दिया गया है कि एको सीरीज के अंदर न सिर्फ डेयर डेविल अपीयर होगा, बल्कि इस सीरीज में डेयर डेविल और एको की फाइट भी होगी। साथ ही साथ इस बात को भी डिक्लेयर कर दिया गया है कि इन दोनों की फाइट टोटल छह मिनट की होगी और वो सीरीज के पहले एपिसोड में होगी। तो हाँ भाई लोग, पहला एपिसोड तो काफी मेन होने वाला है। और इसके साथ ही जैसे कि हम सब जानते हैं कि एको सीरीज का विलन भी किंगपिन ही होगा, तो उसी को लेकर Marvel के एक प्रोड्यूसर जिनका नाम ब्रैड विंडरबॉम है, उन्होंने इस बात को टीज कर दिया है कि एको सीरीज में दिखने वाला किंगपिन Mcu के अंदर आने वाले टाइम में स्ट्रीट लेवल सुपर हीरोज के लिए थैनोस का काम करेगा। मतलब कि पूरे Mcu में जिस तरह से थैनोस था, ठीक उसी तरह से Mcu के स्ट्रीट लेवल सुपर हीरोज के लिए किंगपिन भी उतना ही बड़ा खतरा साबित होगा। तो हाँ भाई, इससे यही साबित होता है कि किंगपिन को लेकर Mcu के और कई सारे बड़े प्लान्स हैं। तो अब जब एको और किंगपिन की बात हो ही रही है तो अब थोड़ी सी बात डेयरडेविल की भी कर लेते हैं। तो अब जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि डेयरडेविल की एक नई सीरीज आ रही है, जिस सीरीज का नाम है Daredevil born again. But अब काफी टाइम से स्ट्राइक्स की वजह से इस सीरीज की फिल्मिंग को रोक दिया गया था। सो अब यही अपडेट सामने आया है कि डेयरडेविल बॉर्न अगेन की फिल्मिंग अब ऑफिशियली बड़ी जल्दी स्टार्ट होने वाली है। और इसी के ऊपर किंगपिन के एक्टर विंसेंट डी ओनोफ्रियो ने यह कहा है कि डेयरडेविल सीरीज की फिल्मिंग स्टार्ट होने से उन्हें और डेयरडेविल यानी कि चार्ली कॉक्स दोनों को ही बहुत खुशी हो रही है। इसके साथ ही इस बात के भी रूमर सामने आए हैं कि डेयरडेविल बॉर्न अगेन के अंदर Marvel का कैरेक्टर म्यूस मेन विलन हो सकता है, और अगर ऐसा होता है तो सही में ये सीरीज काफी मजेदार होने वाली है, क्योंकि म्यूस की स्टोरी कॉमिक्स में भी काफी अच्छी है। इसके साथ ही Marvel से ब्रैड वेंडरबॉम ने डेयरडेविल की पुरानी वाली सीरीज को लेकर भी बात कही है, जो कि नेटफ्लिक्स पर थी। एंड उसके लिए बेसिकली इन्होंने ये कहा है कि अब क्योंकि Mcu के अंदर मल्टीवर्स खुल चुका है, इसीलिए Marvel के जितने भी पहले के प्रोजेक्ट्स थे वो सभी Mcu से कैनन हो चुके हैं। एंड इसीलिए नेटफ्लिक्स वाली डेयरडेविल सीरीज भी अब Mcu के सेक्रेट टाइमलाइन का पार्ट है, जिसे आगे चलकर किसी और प्रोजेक्ट के अंदर एक्सप्लोर किया जा सकता है। इसके साथ ही अगर बात करें किंग पिन के एक्टर विंसेंट डी ओनफ्रियो की, तो इन्होंने अभी हाल ही के अंदर अपने फेवरेट Mcu शोज के बारे में बताया और उन्होंने ये कहा कि Mcu के अंदर उन्हें लोकी और मून नाइट की सीरीज दोनों बहुत पसंद है। वैसे ये दोनों सीरीज तो मुझे भी पसंद है और आप में से ये दोनों सीरीज किस किस को पसंद है वो कमेंट्स में इसके बारे में जरूर बताएं। तो चलिए अब बात करते हैं Spiderman across the Spider Verse के बारे में, जहां पर खबर ये सामने आई है कि इस मूवी को एक बार फिर से रिलीज किया जा रहा है एंड वो भी IMAX के अंदर। और वैसे तो ये रिलीज बहुत ही लिमिटेड जगहों पर होगा, बट जो भी इस मूवी को IMAX में देखना चाहते हैं वो नाइनटीन्थ ऑफ जनवरी से इस मूवी को फिर से देख सकते हैं। बट हाँ, अगर इससे हटके इसके अगले पार्ट यानी कि Spider Verse beyond the Spider Verse की बात करें तो उसको लेकर ये अपडेट सामने आया है कि उस मूवी की एंडिंग बहुत ही सेटिस्फाइंग होगी, यानी कि जो भी story Spiderman into the Spider Verse से स्टार्ट हुई है वो इस मूवी में एंड हो जाएगी और उसकी एंडिंग भी बहुत ही अच्छी होगी, जो कि ज्यादातर फैंस को बहुत ही सेटिस्फाइंग लगेगी। और ये कहना है इस मूवी के प्रोड्यूसर फिल लॉर्ड का। सो let's see ये मूवी कितनी कमाल की होती है। लेकिन हाँ, मैं तो यही बोलूंगा कि ये मूवी सेटिस्फाइंग तो तब होगी जब रिलीज होगी, और वो इसीलिए क्योंकि अगर इस मूवी के रिलीज अपडेट की बात करें तो उसको लेकर भी ये खबर सामने आई है कि इस मूवी के अंदर काफी सारा काम बाकी है। और एक्टर जेक जॉनसन जो कि स्पाइडर वर्स मूवीज के अंदर पीटर बी पार्कर को अपनी आवाज देते हैं, उन्होंने फैन से ये कहा है कि इस मूवी के लिए अभी तक रिकॉर्डिंग भी स्टार्ट नहीं हुई है एंड अभी तक सिर्फ इसके एनिमेशन पर ही काम चल रहा है। इसके साथ ही पीटर बी पार्कर को अपनी आवाज देने वाले जेक जॉनसन ने अभी हाल ही में एक इंटरव्यू दिया था एंड इंटरव्यू के अंदर उनसे ये पूछा गया था कि अगर कभी उनके पीटर बी पार्कर के कैरेक्टर के ऊपर कोई लाइव एक्शन मूवी बनती है तो क्या वो उसे करने में इंटरेस्टेड होंगे। तो इसी बात को लेकर उन्होंने ये जवाब दिया कि अगर ऐसा होता है और पीटर बी पार्कर के ऊपर कोई लाइव एक्शन मूवी बनती है तो वो उसे करने में जरूर इंटरेस्टेड होंगे। बट हाँ, उनकी ये शर्त रहेगी कि वो सिर्फ उन्हीं लोगों के साथ काम करें जो कि इस कैरेक्टर की केयर करते हो और वो सभी प्रोजेक्ट को लेकर सचमुच में सीरियस हो। एंड अगर ऐसा होता है तो वो मूवी में काम करने के लिए तैयार है। इसके अलावा स्पाइडरमैन को लेकर एक खबर ये भी सामने आई है कि Marvel what if के सीजन टू के अंदर स्पाइडरमैन के लिए भी एक एपिसोड सोचा गया था और स्पाइडरमैन का ये वाला एपिसोड बहुत ही ज्यादा डार्क होने वाला था, लेकिन एट the end इस आइडिया को रिजेक्ट कर दिया गया। तो चलिए अब Marvel what if की बात हो ही रही है तो इससे रिलेटेड कुछ और खबरों को भी जान लेते हैं। तो what if series के सीजन वन से ये अपडेट सामने आए कि उस सीजन से भी एक एपिसोड को स्क्रैप किया गया था और उस कैंसिल एपिसोड की स्टोरी ये थी कि उसके अंदर हमें एक ऐसी एवेंजर्स की टीम दिखाई जाती जो Avengers team Iron Man three के टाइम पर टीम अप होती, यानी कि ये टीम तब बनती जब Mcu के अंदर आयरन मैन थ्री के इवेंट्स चल रहे थे। बट ये वाला एपिसोड भी हमें कभी देखने को नहीं मिला। इसके अलावा एक खबर what if के सीजन थ्री को लेकर भी है एंड न्यूज ये है कि what if के सीजन थ्री के अंदर एक्ट्रेस अमेरिका फेरेरा को कास्ट कर लिया गया है एंड इसीलिए ये सीजन थ्री के अंदर रेंजर मोरालेस को अपनी आवाज देंगी। तो चलिए अब बात करते हैं लोकी सीजन टू की। तो लोकी का सीजन टू साल 2023 के अंदर सबसे ज्यादा स्ट्रीम करने वाला शो बन चुका है। हालांकि इसके साथ ही दो और सीरीज के नाम है जो कि है द मैंडलोरियन का सीजन थ्री और टेड लासो। इसके अलावा लोकी के सीजन टू से ओरोबोरोस के कई सारे कॉन्सेप्ट आर्ट भी सामने आए हैं और ये कॉन्सेप्ट आर्ट तब के हैं जब ओरोबोरोस के लिए किसी भी एक्टर को फाइनल नहीं किया गया था। मैं इन सबको आपकी स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ, आप जल्दी से देख लीजिए। तो चलिए अब बात करते हैं द मार्वल्स के बारे में। तो इस मूवी ने कसम खा रखी है कि ये Marvel की नाक कटवा के छोड़ेगी और वो इसीलिए क्योंकि ये मूवी यानी कि द मार्वल्स Mcu के पंद्रह सालों के इतिहास के अंदर अब तक की सबसे कम कमाई करने वाली मूवी बन चुकी है। इसके अलावा एक अपडेट इटर्नल्स के टीवी शो से भी आया है। तो आज से काफी साल पहले दो हज़ार पंद्रह के टाइम पर Marvel ने द इटर्नल्स को लेकर एक शो प्लान किया था जिसके अंदर वो बेसिकली इटर्नल्स को एक टीवी सीरीज में दिखाना चाहते थे, लेकिन 2015 के अंदर ही इस आइडिया को स्क्रैप कर दिया गया। इसके साथ ही अगर बात करें सेंट्री के एक्टर स्टीवन युआन की, तो आपको मैंने पिछले BNN News में बताया था कि इन्होंने Mcu के अंदर अपने सेंट्री के रोल को ड्रॉप कर दिया है, which means अब से ही Mcu में सेंट्री को प्ले नहीं करेंगे, यानी कि थंडरबोल्ट्स के अंदर अब हमें एक बिल्कुल ही नया सेंट्री दिखेगा। बट स्टीवन युआन ने यह कहा है कि वो Mcu में सेंट्री को इसीलिए नहीं प्ले कर पाए क्योंकि उन्होंने पहले भी कई सारे प्रोजेक्ट्स को साइन कर रखा है और कॉन्ट्रैक्ट की वजह से ना वो उन कामों को छोड़ सकते हैं और ना ही डिले कर सकते हैं, जिस वजह से उन्हें सेंट्री को प्ले करने के लिए टाइम नहीं मिल पा रहा है एंड that's why उन्होंने सेंट्री के रोल को ड्रॉप कर दिया है। बट उनका यह भी कहना है कि वो सेंट्री के अलावा आगे Mcu के साथ फिर से काम करना चाहते हैं एंड इसीलिए Mcu के पास अगर उनके लिए कोई भी रोल हो तो वो उसे प्ले जरूर करेंगे। इसके आगे बात करें प्रोफेसर एक्स यानी कि पैट्रिक स्टीवर्ट की, तो वो हमें आखिरी बार Doctor Strange in the Multiverse of Madness में दिखे थे और उन्होंने अभी हाल ही में ये कहा है कि उस मूवी में एक्टिंग करना उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं आया एंड उनके लिए उस मूवी की एक्टिंग फ्रस्ट्रेटिंग और डिसअपॉइंटमेंट की थी। एंड ऐसा इसीलिए क्योंकि उस मूवी के अंदर उन्हें सिंगल सिंगल शूटिंग करनी पड़ी थी, मतलब कि जब सेट पे शूटिंग चल रही थी तो उन्होंने अपने पूरे रोल को अकेले प्ले किया था, जिसके बाद बाद में वीएफएक्स से उसे जोड़ दिया गया था। तो चलिए अब बात करते हैं Mcu के कैंग के बारे में। तो जैसा कि पिछले BNN News के अंदर मैंने आपको ये भी बताया था कि Marvel के अंदर ये डिस्कशन चल रहा है कि वो जोनाथन मेजर्स को रिप्लेस करके कॉलमैन डोमिंगो को कैंग का रोल देंगे। सो इन्हीं रूमर्स को लेकर जब कॉलमैन डोमिंगो से ये पूछा गया कि क्या वो सच में कैंग को प्ले करने वाले हैं, तो उन्होंने खुद से ये कहा कि इन सारे रूमर्स के बारे में उन्होंने भी सुना है और वो जानते हैं कि स्टूडियो में कहीं ना कहीं ये बातें चल रही हैं। बट सच तो ये है कि Marvel स्टूडियोज ने अभी तक उन्हें कैंग के रोल के लिए अप्रोच नहीं किया है, लेकिन हाँ अगर वो अप्रोच करते हैं तो वो प्ले करने के लिए बहुत इंटरेस्टेड है। इसके साथ ही अगर बात करें Marvel की तरफ से आखिरी न्यूज के बारे में, तो वो है Mcu के कैंग जोनाथन मेजर्स को लेकर। तो बेसिकली यूएसए के अंदर गुड मॉर्निंग अमेरिका नाम से एक शो आता है जो कि कास्ट होता है एबीसी न्यूज नाम के चैनल के ऊपर। सो इसी चैनल के ऊपर जनवरी आठ को जोनाथन मेजर्स का एक इंटरव्यू आने वाला है, जिसके अंदर वो बेसिकली अपनी स्टोरी को एक्सप्लेन करेंगे एंड अपनी तरफ से ये बताएंगे कि बेसिकली उनकी पूरी कहानी के अंदर हुआ क्या है। सो मेरे ख्याल से अब तक ये इंटरव्यू आ भी गया होगा, इसीलिए अगर आप में से किसी को देखने का मौका मिले तो आप जरूर देखिए एंड इंटरव्यू में क्या बातें हुई हमें भी बताइए। तो Marvel की सारी न्यूज को जानने के बाद चलिए अब बात करते हैं डीसी की न्यूज के बारे में, जहां डीसी की तरफ से सबसे पहली खबर है एक्वामैन टू को लेकर। तो इस मूवी ने बॉक्स ऑफिस के ऊपर 300 मिलियन डॉलर्स के आंकड़े को क्रॉस कर दिया है एंड ये खबर बड़ी इसीलिए है क्योंकि डीसी की कोई भी मूवी ब्लैक एडम के बाद से ही 300 मिलियन डॉलर्स के आंकड़े को टच भी नहीं कर पाई थी। एंड अब क्योंकि ये मूवी 300 मिलियन डॉलर्स कमा चुकी है, इसीलिए इसके साथ ही ये एक्वामैन टू मूवी 2023 के अंदर डीसी की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली मूवी बन चुकी है। तो हाँ भाई लोग, इसके लिए ताली तो बनती है। अगली न्यूज है पीस मेकर के सीजन टू से। तो जेम्स गन ने यह अपडेट दिया है कि पीस मेकर के सीजन टू की आधी स्टोरी को लिख लिया गया है एंड इसीलिए जैसे इसकी पूरी स्टोरी खत्म होती है वैसे इसकी फिल्मिंग भी स्टार्ट हो जाएगी। इसके अलावा जेम्स गन ने सोशल मीडिया के ऊपर मार्गेट रॉबी की हार्ली क्विन के ऊपर भी एक बात कही। बेसिकली किसी ने उनसे यह पूछा था कि क्या उनके नए डीसीयू के अंदर मार्गेट रॉबी हार्ली क्विन को प्ले करेंगी, तो इसी बात को आंसर करते हुए उन्होंने ये कहा कि नो डाउट वो हार्ली क्विन को बहुत अच्छे से प्ले करती है, बट उनके नए डीसीयू के अंदर वो हार्ली क्विन को नहीं प्ले करेंगी, which means ये बात क्लियर हो जाती है कि जेम्स गन के नए डीसीयू के अंदर हार्ली क्विन भी बिल्कुल नहीं होगी। चलिए बात करते हैं डीसी की तरफ से आखिरी न्यूज के बारे में। तो हॉलीवुड के एक्टर स्टर्लिंग के ब्राउन अभी हाल ही में एक इंटरव्यू के अंदर अपीयर हुए थे और वहीं पर उन्होंने ये बताया कि वो डीसीयू के अंदर ग्रीन लैंटर्न को प्ले करना चाहते हैं एंड इसीलिए अगर डीसी वाले उन्हें अप्रोच करें तो वो डीसीयू में ग्रीन लैंटर्न को जरूर प्ले करेंगे।
सो यही सारी खबर थी डीसी की तरफ से। अब डीसी के बाद आइए बात करते हैं कुछ Other News के बारे में, जहां पर सबसे पहली खबर है मिकी माउस को लेकर। तो आप सबको पता लगी क्या होगा कि मिकी माउस पब्लिक डोमेन में आ चुका है, which means अब मिकी माउस के ऊपर कोई भी कुछ भी बना सकता है। एंड मैंने पिछले BNN News में भी आपको बताया था कि मिकी माउस के ऊपर एक हॉरर मूवी आने वाली है, बट इस हफ्ते कई और सारी न्यूज सामने आई है जहां से हमें पता लगा है कि मिकी माउस के ऊपर एक दो नहीं बल्कि कई सारे प्रोजेक्ट्स आने वाले हैं। और इनमें से जो कंफर्म हो चुके हैं वो है मिकीज माउस ट्रैप, जो कि मिकी माउस की हॉरर मूवी है, मिकी माउस की एक अनटाइटल्ड मूवी जो कि हॉरर पर ही बेस्ड होगी, और आखिर में इन्फेस्टेशन 88 जो कि मिकी माउस को लेकर एक हॉरर गेम होगी। मिकी माउस के अलावा एक अपडेट मिस्टर बीन से भी आया है। तो आप सभी को याद ही होगा कि मिस्टर बीन की एक एनिमेटेड सीरीज आती थी जिसका नाम था mister Bean the animated series. तो अब उसी को लेकर ये खबर सामने आई है कि साल 2025 के अंदर उसका सीजन 4 आने वाला है। तो हाँ भाई, जो भी मिस्टर बीन के फैंस हैं उनके लिए ये बहुत बड़ी खबर है। इसके साथ ही माइनक्राफ्ट गेम के ऊपर भी एक लाइव एक्शन मूवी बन रही है और इसीलिए एक्टर जैक ब्लैक ने सोशल मीडिया के जरिए इस बात को कंफर्म कर दिया है कि वो भी इस मूवी का पार्ट होंगे और वो मूवी के अंदर स्टीव के कैरेक्टर को प्ले करेंगे। इसके अलावा एक अपडेट स्पॉन मूवी से भी आया है। तो आप सबको पता ही होगा कि स्पॉन नाम का एक कैरेक्टर है जो कि देखने में बहुत हद तक वेनम जैसा दिखता है और इस कैरेक्टर को क्रिएट किया है टॉड मैकफ्लेन ने। एंड काफी टाइम से ये बातें चल रही थी कि स्पॉन के कैरेक्टर के ऊपर एक मूवी बन सकती है, लेकिन अब क्योंकि कोई भी इसके ऊपर पैसा लगाने को राजी नहीं है, इसीलिए इसके क्रिएटर ने ये बोला है कि अगर कोई भी स्टूडियो इसके ऊपर पैसा नहीं लगाएगा तो वो बाहर के प्रोड्यूसर्स को पकड़कर इस मूवी को खुद ही बना लेंगे। मतलब कि उनका कहना यह है कि अगर इस मूवी को बनाने के लिए कोई स्टूडियो ने पैसा नहीं देगा तो वो बाहर से इन्वेस्टर्स पकड़ लेंगे। तो चलिए अब बात करते हैं जैक स्नाइडर के बारे में। तो जैक स्नाइडर ऐसे पहले डायरेक्टर बन चुके हैं जिन्हें नेटफ्लिक्स ने अपनी प्रोफाइल पिक्चर के अंदर शामिल किया है और इसीलिए अब से नेटफ्लिक्स के प्रोफाइल पिक्चर के अंदर आप सभी जैक स्नाइडर को भी स्पॉट कर सकते हैं। अगली खबर है स्पीड रेसर मूवी से एक्टर क्रिश्चियन ओलिवर को लेकर। तो इनको लेकर अभी बहुत ही सैड खबर सामने आई है। असल में कुछ टाइम पहले अपनी दोनों बेटियों के साथ मिलकर एक प्लेन से ट्रेवल कर रहे थे, बट क्योंकि वो प्लेन क्रैश हो गया इसीलिए उसी प्लेन क्रैश के अंदर इनकी दोनों बेटियों के साथ ही इनकी भी मौत हो गई। चलिए अब आगे बात करते हैं the last of us के बारे में। तो the last of us ने अभी एमी अवार्ड्स के अंदर टोटल 8 एमीज को जीता है। तो जो भी लोग इस सीरीज को पसंद करते हैं वो ये खबर जानकर खुश हो सकते हैं। आगे बात करते हैं यूनिवर्सल पिक्चर्स के बारे में। तो आपको पता ही होगा कि डिज्नी और वार्नर ब्रोस की तरह ही यूनिवर्सल भी एक बहुत ही बड़ा स्टूडियो है, लेकिन हर साल सबसे ज्यादा प्रॉफिट कमाने के मामले में डिज्नी बाजी मार जाता था क्योंकि डिज्नी की मूवीज का कलेक्शन बहुत ही ज्यादा होता है। लेकिन साल 2023 के अंदर यूनिवर्सल पिक्चर्स ने कमाल कर दिया क्योंकि इस साल यूनिवर्सल ने डिज्नी के 8 सालों के रिकॉर्ड को तोड़ते हुए नंबर 1 की पोजीशन को हासिल कर लिया है एंड इसीलिए साल 2023 के अंदर यूनिवर्सल पिक्चर्स सबसे ज्यादा कमाई करने वाला स्टूडियो बन चुका है। तो चलिए अब बात करते हैं इस वीडियो के आखिरी न्यूज के बारे में, लेकिन ये न्यूज है बहुत कमाल की। तो बेसिकली चिले नाम के एक देश के अंदर एक आदमी एक कार वॉश की दुकान चलाता है, बट उस कार वॉश के अंदर वो बिल्कुल स्टार वॉर्स के थीम में गाड़ियों को साफ करता है। जैसे कि इसकी दुकान की वॉल्स स्टार वॉर्स की थीम की है और ये अपने एम्प्लॉयज को भी स्टार वॉर्स के कैरेक्टर्स के कपड़े पहनाता है एंड इसने अपनी दुकान का नाम रखा है स्टार वॉश। लेकिन जैसे इसकी दुकान थोड़ी फेमस हुई और वो डिज्नी की नजरों में आई, तभी डिज्नी ने लुकस फिल्म नाम की कंपनी के साथ मिलकर इस बंदे के ऊपर केस ठोक दिया और ये कहा कि ये बंदा हमारी मर्जी के बिना स्टार वॉर्स का इस्तेमाल कर रहा है। लेकिन काउंटर में उस बंदे ने ये बोला कि मेरी दुकान का नाम स्टार वॉर्स नहीं बल्कि स्टार वॉश है एंड इसीलिए ये मूवी फ्रेंचाइजी से बिल्कुल अलग है। सो इसीलिए देखते हैं कि आखिर में फैसला क्या आता है, क्या डिज्नी इसकी दुकान बंद करवाता है या फिर ये बंदा डिज्नी की जुबान बंद करवाता है। तो दोस्तों जब मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा था उसी टाइम पर कुछ और बड़ी न्यूज आई थी एंड that's why मैं उन सारी न्यूज को यहाँ पर ऐड कर रहा हूँ। सो इसीलिए आप सब उन सारी न्यूज को भी जरूर जाने। तो इनमें सबसे पहली खबर है मैडम वेब को लेकर, जहाँ पर खबर ये सामने आई है कि इस मूवी का रन टाइम एक घंटा पचपन मिनट का होगा, यानी कि वन आवर फिफ्टी फाइव मिनट्स, जो कि टोटल होता है एक सौ पंद्रह मिनट का। एंड इसके साथ ही मैडम वेब की कॉस्ट्यूम का एक लुक भी सामने आया है, जो कि वैसे ऑफिशियल तो नहीं है, बट इस बात की श्योरिटी है कि मूवी के अंदर मैडम वेब का सूट ऐसा ही होगा। एंड ये न्यूज सामने आई है एक स्प्रे बोतल के जरिए, जिसे स्पॉट किया गया जापान के अंदर। एंड आप इसे अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। मैडम वेब के साथ ही अगर बात करें वेनम 3 की, तो Venom 3 मूवी का ऑफिशियल लोगो सामने आ चुका है एंड इसे भी आप सभी अपने सामने देख सकते हैं। वैसे पर्सनली मुझे तो बहुत कूल लग रहा है, बट देखना ही है कि मूवी की स्टोरी कितनी कूल होती है। इसके आगे अगर बात करें Spiderman beyond the Spider Verse की, जो कि एनिमेटेड स्पाइडर वर्स की तीसरी मूवी होगी, तो इसको लेकर इस मूवी के प्रोड्यूसर फिल लॉर्ड ने यह बोला है कि आपको स्पाइडरमैन यूनिवर्स के अंदर जितने भी कैरेक्टर पसंद है वो सारे ही आपको इस मूवी के अंदर दिखने वाले हैं। एंड इसीलिए भाई लोग ये मूवी तो बहुत ग्रैंड होने वाली है, क्योंकि प्रोड्यूसर के स्टेटमेंट से ये बात साबित होती है कि Spiderman across the Spider Verse के अंदर हमने जितने कैरेक्टर्स देखे थे वो तो असल में थर्ड मूवी के लिए ट्रेलर था, क्योंकि थर्ड मूवी के अंदर और भी ज्यादा कैरेक्टर्स दिखने वाले हैं, फिर वो चाहे स्पाइडरमैन के वर्जन हो या फिर स्पाइडरमैन के विलन्स के वर्जन हो, इस मूवी के अंदर सब दिखने वाला है। अब अच्छी न्यूज की बात हो ही रही है तो एक और अच्छी न्यूज ये है कि Marvel स्टूडियोज ने ये ऑफिशियली अनाउंस कर दिया है कि नेटफ्लिक्स के ऊपर उनके जितने भी शोज थे, जैसे कि डेयरडेविल, जेसिका जोन्स और डिफेंडर्स जैसे, वो सब के सब अब से Mcu का पार्ट होंगे, यानी कि ये सारी स्टोरीज अब Mcu से कैनन है। एंड साथ ही साथ बहुत ही जल्द इन सारे शोज को डिज्नी प्लस के ऊपर भी ऐड कर दिया जाएगा। इसके अलावा एक खबर ये भी सामने आई है कि कैप्टन Marvel 2 यानी कि द मार्वल्स 16 जनवरी से डिजिटली अवेलेबल हो जाएगी। सो भाई लोग जिसने भी इस मूवी को थिएटर्स में नहीं देखा है, वैसे मैं जानता हूँ कि ज्यादातर ने नहीं देखा होगा, तो अब से वो सभी लोग इस मूवी को डिजिटली देख सकते हैं एंड वो भी डिज्नी प्लस के ऊपर। वैसे मैं जानता हूँ कि डिज्नी प्लस के ऊपर बहुत ही कम लोग देखेंगे, क्योंकि ज्यादातर लोग डाउनलोड करके देखेंगे। तो भाई लोग जितने भी डाउनलोड वाले हैं वो कमेंट्स में अटेंडेंस जरूर लगाएं, क्योंकि मैं खुद भी ज्यादातर मूवीज डाउनलोड करके ही देखता हूँ। तो अब इसकी अगली खबर की बात करें तो वो न्यूज आई है व्हाट इफ सीरीज से। असल में काफी टाइम से Marvel फैंस की डिमांड थी कि उन्हें Marvel व्हाट इफ के अंदर कुछ एपिसोड्स एक्समैन के ऊपर भी दिखे, लेकिन अब उसी को लेकर Marvel स्टूडियोज ने इस बात को कंफर्म कर दिया है कि वो व्हाट इफ सीरीज के अंदर एक्समैन को तब तक नहीं दिखाएंगे जब तक कि वो एक आधा एक्समैन की मूवी को लाइव एक्शन में ना दिखा दें। एंड अब क्योंकि Mcu के अंदर किसी एक्समैन मूवी को आने में कम से कम दो साल लगेंगे, इसीलिए आप सब ये मान के चलो कि आपको एक्समैन कम से कम व्हाट इफ के सीजन फोर में ही दिखेंगे। तो हाँ भाई, थोड़ी बैड न्यूज तो है, बट क्या करें, जो है सो है। तो चलिए अब आखिरी की दो न्यूज की बात करते हैं, जिसमें से पहली खबर ये है कि लुकस फिल्म कंपनी, जो कि स्टार वॉर्स जैसी फ्रेंचाइजी को ओन करती है, उन्होंने इस बात को अनाउंस कर दिया है कि वो द मैंडलोरियन के ऊपर और ग्रोगू के ऊपर दोनों पर ही मूवी बनाने वाले हैं, जो कि एक बहुत ही अच्छी खबर है। वैसे अगर आप सभी ग्रोगू को नहीं जानते तो ये है वो बंदा जिसे आपने स्टार वॉर्स के अंदर देखा होगा। एंड अब इसके आगे अगर बात करें आखिरी खबर की, तो आखिरी खबर ये है कि टॉम क्रूज ने वार्नर ब्रोस के साथ मिलकर एक डील साइन की है, जिसमें इन दोनों ने यह फैसला लिया है कि वार्नर ब्रोस मूवीज की एक बिल्कुल ही नई फ्रेंचाइजी बनाएगा, जिन मूवीज के अंदर टॉम क्रूज लीड एक्टर होंगे। बट यहाँ पर बड़ी बात तो ये है कि उन मूवीज में क्या करना और कैसे करना है, इन सभी चीजों का फैसला वार्नर ब्रोज ने टॉम क्रूज के ऊपर छोड़ा है। एंड इसके लिए वार्नर ब्रोज ने टॉम क्रूज को एक ऑफिस भी दिया है ताकि टॉम क्रूज सारी प्लानिंग कर सकें। तो हाँ भाई, देखते हैं कि आखिरकार ये दोनों मिलकर क्या जलवा दिखाते हैं। तो दोस्तों ये थी वीडियो इस हफ्ते की सारी BNN News के ऊपर। आप सभी को इस हफ्ते की सारी न्यूज कैसी लगी ये आप मुझे कमेंट्स के अंदर जरूर बताएं एंड आपको ये वाली वीडियो कैसी लगी ये भी जरूर बताएं। एंड हाँ, जैसा कि मैं वीडियो के स्टार्टिंग में भी बता चुका हूँ कि कल के दिन हम अपने चैनल के ऊपर हनुमान मूवी को एक्सप्लेन करने वाले हैं। सो उसके लिए आप सभी मेक श्योर कर लीजिए कि आप सबने चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बगल के बेल आइकन को भी ऑल पर सेट कर रखा हो ताकि उस वीडियो का अपलोड होते ही आप उसे सबसे पहले देख सकें। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी के भी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करना चाहते हैं तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें एंड आप सभी इसी तरह से हंसते और मुस्कुराते रहें। मैं मिलता हूं आपसे ऐसी किसी और बेहतरीन वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।